Hey guys, welcome back to chill medicos. तो यार आज का जो अपना होने वाला टॉपिक वो होने वाला है histology Of ovary, ठीक है। ये अपनी अभी तक की एट्थ नंबर की slide है, ठीक है। सात अभी तक करवा चुका हूँ मैं, अपन आठवें नंबर की slide पढ़ने वाले हैं histology Of ovary के बारे में, ठीक है। और यार histology स्टार्ट करवाने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो यार चैनल को subscribe कर लेना, और अगर आपको मेरे नोट्स चाहिए हो तो उसके लिए यार आप मेरे telegram Channel ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं मेनली आज का अपना टॉपिक histology Of ovary, ठीक है। तो ovary के बारे में आप जनरली तो जानते होंगे कि ovary क्या होता है यार, ठीक है। तो ovary क्या होता है, फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है, ये चीज़ तो अपन सब लोग जानते हैं, ठीक है, बच्चा बच्चा जानता है। फिर बात करते हैं जनरल इसका अगर देखा जाए कि इसकी लोकेशन कहाँ होती है, तो इसकी लोकेशन होती है लोअर एब्डोमिनल रीजन में, ठीक है। एब्डोमेन रीजन में मिलेगा ये, ठीक है, लोअर एब्डोमेन, ठीक है। याद रखना बेटा, लोअर एब्डोमेन बोल रहा हूँ, यहाँ पेल्विस रीजन नहीं बोल रहा हूँ, ठीक है। आगे बात करते हैं इसका शेप, ठीक है। तो इसका जो शेप होता है वो ओवल होता है, ये तो अपने को पता है, ठीक है। और क्या होता है अगर इसकी बात करें तो इसका एक पेयर होता है, ठीक है। एक पेयर होगा मतलब क्या, दो ओवरीज होंगी, ठीक है, इतना अपने को पता है। और इनका फंक्शन क्या होता है मेनली कि ओवम को रिलीज करते हैं, प्रोड्यूस करवाते हैं। सेकंड क्या करते हैं, हार्मोन्स रिलीज करते हैं, ठीक है, इतना समझ आता है। अब बात करते हैं मेनली अपन इसकी histology की, ठीक है। तो histology देखते हैं यहाँ पे, तो मैं आपको जनरली इसकी जो लेयर बताऊंगा या फिर जो भी पूरा सब बताने वाला हूँ वो आउटर साइड से इसके इनर साइड बताऊंगा, ठीक है। अगर ये पूरी ovary है तो इसका जो आउटर है, आउटर स्ट्रक्चर से लेकर मैं इनर साइड लेके जाऊंगा आपको, ठीक है। तो जो इसकी सबसे आउटर पे आपको जो चीज़ देखने को मिलती है या जो कवरिंग देखने को मिलेगी वो आपको देखने को क्या मिलेगी, जर्मिनल एपिथेलियम्स की लेयर, ठीक है। तो जर्मिनल एपिथेलियल की जो लेयर होती है वो बनी होती है सिंपल क्यूबॉइडल एपिथेलियल सेल्स, उससे लाइन होती है, ठीक है, इतना समझ आता है। तो सबसे ऊपर क्या मिलेगा, जर्मिनल एपिथेलियल सेल्स की लाइन, ठीक है। फिर उसके बाद सेकंड मिलता है क्या, tunica albuginea, ठीक है। अब जो tunica albuginea होती है तो आपको इसको एक चीज़ याद रखनी है कि ये मेनली बनी होती है किससे, जो फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू होते हैं उनसे ये मेनली बनी होती है, ठीक है, tunica albuginea. इतना समझ आ गया, दो लेयर हो गई अपनी। अब बात आती है कॉर्टेक्स एंड मेडुला की, ठीक है। तो हमेशा याद रखना यार कि जो बाहर वाला पार्ट रहता है आउटर पार्ट, तो उसे बोलते हैं कॉर्टेक्स और इनर वाले को बोलते हैं मेडुला। कैसे याद करना है, देखो कॉर्टेक्स में ओ आ रहा है, ओ मतलब आउटर, ठीक है। तो हमेशा मैं ऐसे ही याद करता हूँ, आउटर कॉर्टेक्स इनर मेडुला, ठीक है, तो इससे कंफ्यूजन नहीं आता। तो जो अब बाहर से अपन चले आ रहे हैं तो आउटर में उसके बाद क्या आएगा, कॉर्टेक्स आएगा। तो cortical पार्ट में क्या होगा, अगर मैं जनरली बात करूँ कोई फीमेल है जो कि मतलब रिप्रोडक्टिव फेज में चल रही है, ठीक है, मतलब कि उसकी जो मेंस्ट्रुएशन साइकिल है वो डेली चलती रहती है, ठीक है, मतलब कि नॉर्मल चल रही है, तो मतलब अपन बोल सकते हैं कि जनरल उसकी एमसी जो है वो कंटिन्यू फेज में चल रही है। अगर वो एमसी जो कंटिन्यू फेज में चल रही है तो आपको cortical एरिया में क्या देखेंगे, आपको cortical एरिया में जनरली जो फॉलिकल्स होते हैं, ठीक है, जो अपन बोल सकते हैं जो प्राइमोडियल फॉलिकल्स होते हैं ovary के अंदर, तो वो उनकी डेवलपमेंट की जो स्टेजेस होती हैं, प्राइमरी फॉलिकल, सेकेंडरी फॉलिकल, फिर graafian follicle बनता है, कॉर्पस ल्यूटियम अलग हो जाता है और सेकेंडरी जो ऊसाइट होता है वो अलग निकल आता है, ठीक है। तो ये सारी की सारी स्टेजें देखने को मिलेंगी, ठीक है। जब आप उसका ट्रांसवर्स सेक्शन देखोगे ovary का, ठीक है, तो आपको ये सारी चीज़ें या फिर ये सारे स्ट्रक्चर्स वहाँ पे देखने को मिलेंगे, ठीक है। अगर मैं बात करूँ कि कोई लेडीज़ है, ठीक है, जिसका मीनोपॉज हो गया है, ठीक है, मतलब कि जिसकी एमसी है वो रुक गई है, तो वहाँ पे जनरली आपको डेवलपमेंट वाली स्टेज तो देखने को नहीं मिलेंगी, ठीक है। वहाँ पे जो फॉलिकल्स रहते हैं, ठीक है, जो अपने जनरली प्राइमोडियल फॉलिकल्स होते थे, अब वहाँ पे कुछ बच भी जाते हैं, मतलब एमसी कंप्लीट हो गई, मीनोपोज हो गया, ठीक है, 45-50 ईयर्स के बाद, तो वहाँ पे भी कुछ जो प्राइमोडियल फॉलिकल्स होते हैं वो बचे रहते हैं और उनको नाम देते हैं अपन एट्रेटिक फॉलिकल्स, ठीक है। तो अगर कोई लेडी है जो कि जिसको मीनोपॉज हो गया, मतलब 45 टू 50 ईयर की हो गई है, एमसी बंद हो गई है, तो अगर उसकी अगर histology की बात करते हैं तो ovary की, तो वहाँ पे देखने को मिलेंगे एट्रेटिक फॉलिकल्स, ठीक है, cortical एरिया में। इतना समझ आता है। आगे बात करते हैं अब मेडुला वाले पोर्शन की, ठीक है। तो मेडुला क्या सबसे इनर पोर्शन होता है। अब देखो यार ovary है, ठीक है, तो अब ovary है तो यार ovary को ब्लड सप्लाई तो चाहिए होगी, ब्लड तो आएगा, न्यूट्रिशन तो आएंगे ना, मतलब जो सारी चीज़ें, और वहाँ से जो भी हार्मोन सीक्रेट कर रही तो उसको लेके कौन जाने वाला है, ब्लड लेके जाएगा, ठीक है। तो वहाँ पे ब्लड सप्लाई जरूरी, तो ब्लड सप्लाई होती है मेडुला पोर्शन में, ठीक है, तो हाईली ब्लड सप्लाई होगी, ठीक है। और वहाँ पे मेनली क्या होते हैं, कनेक्टिव टिश्यू, ठीक है, जो कि उस स्ट्रक्चर को मेंटेन करके रखेंगे, पकड़ के रखते हैं, ठीक है। तो इतना अपने को याद हो गया। सबसे आउटर पे क्या मिल रही है, अपन diagram से एक बार और पढ़ लेते हैं फटाफट। सबसे आउटर पे आपको मिलेगी जर्मिनल एपिथेलियल, ठीक है, जो कि सिंपल क्यूबॉइडल एपिथेलियल सेल्स की बनी होती है, इतना समझ आता है। उसके बाद सेकंड मिलता है अपने को tunica albuginea, ठीक है, जो कि कनेक्टिव टिश्यू की क्या होती है, लेयर होती है। फिर आता है आउटर कॉर्टेक्स, ठीक है, जो cortical पार्ट आपको इतना वाला दिख रहा है, ये वाला मैंने ड्रॉ कर दिया कुछ इतना वाला, ये वाला पोर्शन जो बीच में आपको इतना ये दिख रहा है, ठीक है, ये सारा कौन सा अपना cortical पार्ट है। तो cortical पार्ट में आपको जनरली क्या देखने को मिल रहा है, प्राइमोडियल फॉलिकल्स, ठीक है, इतना समझ आता है, जो फॉलिकल्स जनरली पड़े हैं, मतलब कि अरेस्ट होकर रह गए, ठीक है। अब फर्दर और क्या होगा, जब फॉलिकल्स डेवलप करेंगे, ठीक है, अगर फॉलिकल्स डेवलप कर रहे हैं मतलब कि एमसी चल रही है बढ़िया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, तो उसमें क्या होगा, जो प्राइमोडियल फॉलिकल्स होंगे वो डेवलप करेंगे, ठीक है। जब वो डेवलप करते हैं तो प्राइमरी फॉलिकल्स का फॉर्मेशन करेंगे, सेकेंडरी फॉलिकल्स का फॉर्मेशन करेंगे, ठीक है। उसके बाद graafian follicles भी बनाएंगे, जो आपको यहाँ दिख रहा होगा, कलर चेंज कर लेते हैं अपन, ठीक है। तो ये graafian follicle बन गया। फिर क्या होता है, जब graafian follicle रप्चर होगा ना, तो क्या होगा, वहाँ से सेकेंडरी oocytes बाहर निकलता है ओवम, ठीक है, और जो अपना कॉर्पस ल्यूटियम हो जाता है, मतलब जो graafian follicle बचता है ओवम को निकलने के बाद, वो डेवलप्ड हो जाता है कॉर्पस ल्यूटियम में, और बाद में जब कॉर्पस ल्यूटियम बनाता है कॉर्पस एल्बिकन्स वगैरह, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीज़ें अपने को ovary में देखने को मिलेंगी, ठीक है। अगर मान चलो कोई लेडीज़ है जिसका मीनोपोज हो गया, तो वहाँ पे जनरली अपने को एट्रेटिक फॉलिकल्स देखने को मिलते हैं, जो यहाँ पे ब्लैक कलर के डॉट से बना रखे हैं, ठीक है।
इतना समझ आता है। अब अगर मेडुला की बात करते हैं तो मेडुला में जनरली आपको यहाँ रेड कलर से दिख रही होंगी, ऐसी कुछ ब्लड वेसल्स ही देखने को मिलेंगी और कनेक्टिव टिश्यू देखने को मिलेंगे, ठीक है। जनरली ये इसका diagram है, ठीक है। तो ये आपको मेनली याद रखना है, ठीक है। ये चीज़ मैं आपको physiology में पढ़ा के आया हूँ रिप्रोडक्टिव सिस्टम में, तो आपके कंसेप्ट अगर वहाँ पे अगर आपने lecture नहीं देखे तो देख लीजिए, वो आपके physiology के इंपॉर्टेंट lectures हैं यहाँ, ठीक, काम आएंगे वहाँ पे। और उससे आप histology को भी क्या कर सकते हो, यहाँ पे कोरिलेट कर सकते हो, जिससे आपके कंसेप्ट्स और अच्छे क्लियर होंगे, बार बार पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको, ठीक है। आगे बात करते हैं कि अब देखो यार ओवम निकल के आता है, ठीक है। तो ओवम का भी थोड़ी देख लेते हैं अपन। जब ओवम निकल के आता है, ठीक है, जिसको अपन सेकेंडरी oocyte बोलते हैं, ठीक है, तो उसके सबसे बाहर अपने को एक लेयर देखने को मिलती है जिसको अपन बोलते हैं कोरोना रेडिएटा, ठीक है। इसको पेयर्स कौन करता है, स्पर्म पेयर्स करता है, ठीक है। कोरोना रेडिया को पेयर्स करके वो पहुंचता है कहाँ, जोना पेलुसिडा के पास। मतलब सबसे बाहर क्या होगी, कोरोना रेडिएटा। उसके बाद आपको यहाँ एक और लेयर दिख रही होगी जिसको बोलते हैं अपन जोना पेलुसिडा, ठीक है। इतना समझ आया। उसके बाद जब फर्दर स्पर्म अगर जोना पेलुसिडा को क्रॉस कर लेता है, जब वो फर्दर अंदर पहुंचता है ओवम के, ठीक है, और वहाँ पे जाके वो न्यूक्लियस रहती है जो ओवम की, उसके साथ क्या करता है, फर्टिलाइज करता है, ठीक है। और वहाँ पे जो अपना जो क्रोमोसोम्स होते हैं, ठीक है, जनरली क्या होता है कि देखो जो ओवम होता है, स्पर्म होता है, हैप्लॉइड्स होते हैं, बट इनके फर्टिलाइजेशन के बाद जो फर्दर जी अपना एक सिंगल सेल बनाते हैं जो कि डेप्लॉइड होता है इन नेचर, मतलब कि आधा जेनेटिक्स मदर से आता है, आधा फादर से आता है, ठीक है। तो जनरली ये इसका अपना हो गया ओवम का कंप्लीट, ठीक है। अब यहाँ पे एक और diagram आपको दिखा देता हूँ, अगर आप slide देखते हो तो slide में आपको कुछ ऐसा दिखेगा, ठीक है। जो आउटर पोर्शन आपको ऐसा cortical पोर्शन दिख रहा होगा, ठीक है। जनरली जो अपना मान चलो ये अपना पूरा पूरा क्या है, graafian follicle है, ठीक है। तो उसके बीच में ओवम होता है, तो आपको ये वाला ओवम वाला पार्ट दिख रहा है। फ्लूइड फिल्ड कैविटी होती है एंट्रम, तो देखो यहाँ पे आपको ये थोड़ा मतलब लाइटिश कलर का एंट्रम भी दिख रहा होगा, ठीक है। और जी अंदर वाला पार्ट है ये medullary part है, तो यहाँ पे blood vessels and connective tissue mainly देखने को मिलते हैं। तो देखो ब्लड वेसल्स का अरेंजमेंट कुछ ऐसा है, ठीक है। और जो बाहर का होगा वो अपनी हो गई यहाँ पे जर्मिनल एपिथेलियम, ठीक है, कनेक्टिव टिश्यू की लेयर होगी, ठीक है, tunica albuginea वगैरह, ठीक है, तो वो सारी आपको देखने को मिलती हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं थोड़ा इसकी, मैं आपको slide बता देता हूँ कि अगर आप देखते हो इसको slide में तो ये आपको कैसे दिखेगी, ठीक है। जनरली यहाँ पे देखिए आप, बताता हूँ आपको, ये वाला पोर्शन देखिए, ये वाली slide, ठीक। तो ये वाली slide है ovary की, ठीक है। तो ovary जस्ट आपको ऐसी देखने को मिलेगी अगर आप slide में देखते हो तो, ठीक है। तो जो प्रैक्टिकल में आपके लिए काफ़ी ज़रूरी होता है, आपको आइडेंटिफाई करना पड़ता है, क्लिनिकल फीचर्स लिखने पड़ते हैं, ठीक, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है, बाय बाय के लिए। तो यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे आपको क्या क्या चीज़ दिख रही है, देखो यहाँ पे फॉलिकल्स दिख रहे हैं कुछ ऐसे, ठीक है। यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे प्राइमोर्डियल फॉलिकल्स, ठीक है। सबसे आउटर में तो जर्मिनल एपिथेलियल हो गई, ठीक है, कि अपनी slide हो गई मेनली, ठीक है। तो इसको भी आप अच्छे से एक बार तैयार कर लेना, बाकी अच्छे से पढ़ाई करो यार, मेहनत करो। Thank you for watching and keep learning.